नमस्कार दर्शकों, YouTube के मेरे चैनल में आप सबका स्वागत है। आज मैं आपके लिए लेके आई हूँ मकर राशि का सितंबर 2020 का राशिफल। मेरा ये राशिफल आपकी चंद्र राशि पर आधारित है। देखिए, आपके सम्मुख ये मकर राशि की कुंडली है, जहाँ पर चंद्रमा लिखा है वहाँ पर दस नंबर का अंक लिखा हुआ है। इसी प्रकार अगर आपकी जन्म कुंडली में भी जहाँ चंद्रमा लिखा है, अगर वहाँ पर दस नंबर लिखा हुआ है तो इसका मतलब ये है कि आपकी जो चंद्र राशि है वो है मकर राशि, और आप ये वीडियो देखकर लाभ उठा सकते हैं। आइए सबसे पहले हम देखें कि सितंबर के माह में मकर राशि के लिए ग्रह गोचर क्या होगा। देवगुरु बृहस्पति धनु राशि में विद्यमान होंगे वक्री अवस्था में और उनके संग केतु की युति होगी। सत्रह सितंबर के बाद गुरु जो है मार्गी हो जाएंगे। शनि महाराज जो हैं मकर राशि में होंगे वक्री अवस्था में और माह का अंत आते आते शनि महाराज जो है मार्गी हो जाएंगे। चौथे भाव में मेष राशि के मंगल होंगे जो आपके लाभेश हैं, वो अपनी स्वराशि में विद्यमान हैं, आपके चतुर्थ भाव में और रोचक योग बना रहे हैं। और राहु जो हैं वो माह का जब आरंभ होगा तो मिथुन राशि में होंगे और उसके बाद तेईस सितंबर के बाद राहु जो है वृषभ राशि में चले जाएंगे। राहु के वृषभ राशि में जाते ही केतु जो कि धनु राशि में थे वो भी तेईस सितंबर के आसपास वृश्चिक राशि में जाके आपके लाभ भाव में आ जाएंगे। इस प्रकार आपका लाभ भाव और पंचम भाव राहु केतु के अक्ष में आ जाएगा। सप्तम भाव में आपके दशमेश शुक्र विद्यमान है कर्क राशि में। माह के आरंभ में आपके अष्टम भाव में सूर्य सिंह राशि में व बुध होंगे और पंद्रह सितंबर के आसपास सूर्य जो है कन्या राशि में प्रवेश करेंगे, उनके साथ बुध भी होंगे और माह के अंत में बुध जो है आपके दशम भाव में आ जाएंगे तुला राशि में। तो ये तो है ग्रह गोचर मकर राशि के जातकों का। आप देख जिस तरीके से कैप्शन देख रहे हैं कि मकर राशि के लिए मैंने कैप्शन दिया है संघर्ष बाकी है। मैंने संघर्ष शब्द का इस्तेमाल क्यों किया है? इसका इस्तेमाल करने का रीजन क्या है कि किसी भी कुंडली की वर्तमान में शुभता को जांचने के लिए दो महत्वपूर्ण पैमाने हैं। पहला पैमाना है कि उसकी कुंडली में शनि की पोजीशन क्या है, दूसरा गुरु की पोजीशन। शनि महाराज कुंडली में तीन, छः और ग्यारह का अच्छा फल देते हैं जो आपकी कुंडली में लगन के बैठे हैं। बस संतोष की ये बात है कि लगन के बैठे हैं, अपनी स्वराशि के बैठे हैं और उनकी दृष्टि दशम भाव पर अपनी उच्च राशि पर है, तो ये हमारे लिए संतोषजनक बात है। पर तब भी लगन में बैठा शनि क्योंकि आपके चंद्रमा से युति बनाता है, क्योंकि आपके चंद्रमा पर उसका गोचर होता है, इसलिए कोई ना कोई प्रभाव आपके ऊपर नेगेटिविटी का आता है। दूसरा, आप लोग साढ़े साती के दूसरे फेज में चल रहे हैं, तो इसलिए ये शनि का भ्रमण जो है आपको हर तरह की टेंशन, आप जॉब भी कर रहे होंगे तो किसी ना किसी तरह की टेंशन एंग्जाइटी होगी, क्योंकि राहु इस समय छठे भाव में चल रहा है तो दिमाग में बार बार बात आती होगी क्यों ना इस जॉब को छोड़ दिया जाए, दूसरी जॉब को कर लिया जाए। क्योंकि राहु क्या करता है, जब छठे भाव में जाता है तो जातक को महत्वाकांक्षी बनाता है और ऊपर लगन पे शनि चल रहा है और दशम भाव पर शनि की दृष्टि है, तो दशम भाव से संबंधित मेन घटनाएं आपके साथ घटित हो रही होंगी।
तो शनि का गोचर क्योंकि स्वराशि का शनि है तो इतना नेगेटिव नहीं है, लेकिन तब भी शनि का एक गोचर अगर तीन, छः और ग्यारह में होता तो आपके लिए ज़्यादा शुभ फलदायी होता। और हम गुरु के गोचर की बात करें तो गुरु दो, पाँच, सात, नौ और ग्यारह का शुभ फल देते हैं, लेकिन गुरु आपके बारहवें ही चल रहे हैं। बारहवें का गुरु दो बातें करता है, एक तो खर्चे खूब कराता है और एक आपके यात्राएं खूब कराता है। इधर व्यर्थ की भागा दौड़ी होती है आपकी, या कई बार आप बिल्कुल अध्यात्म की तरफ चले जाते हैं, बिल्कुल पूजा पाठ में लग जाते हैं, आपको लगता है सब बेकार है, मैं तो ईश्वर की शरण में चला जाऊं। तो इस प्रकार अगर हम देखें कि दो बड़े ग्रह गुरु और शनि दोनों ही आपके सही पोजीशन में नहीं है, तो मुझे मकर राशि के जातक इस समय कुछ संघर्ष करते दिखाई दे रहे हैं। बस एक ग्रह, उन दो ग्रह उनकी कुंडली में इस समय पॉजिटिव हुए हैं सितंबर के माह में कि दशमेश शुक्र जो है वो सप्तम में आ गए हैं, दशम से दशम में, और उनके लाभेश मंगल जो हैं वो चतुर्थ भाव में आ गए हैं और उनकी दृष्टि अपने ही एकादश भाव पर है। एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ। इसलिए मैंने लिखा है कि, और इसके साथ साथ सितंबर के माह में दो तीन डेवलपमेंट हो रही है। पहली बात तो ये होगी कि जो गुरु है वो सत्रह सितंबर के आसपास मार्गी हो जाएंगे। गुरु क्योंकि जब तक वक्री हैं सत्रह सितंबर तक तो गुरु एकादश भाव से भी फल दे रहे हैं, जिसके कारण गुरु की शुभता है, क्योंकि गुरु एकादश भाव में अच्छा फल देते हैं। लेकिन सत्रह सितंबर को जब गुरु जो है मार्गी हो जाएंगे तो गुरु का एकादश भाव से रिजल्ट खत्म हो जाएगा और गुरु द्वादश भाव का ही फल देंगे। बस गुरु की दृष्टि रहेगी आपके चौथे भाव पर, आपके छठे भाव पर और आपके अष्टम भाव पर। तो गुरु की शुभता कम होगी गुरु के मार्गी होने से। इधर शनि महाराज क्योंकि वक्री हैं तो वो धनु राशि से अपनी धन भाव को देख रहे हैं, यानी धनेश की दृष्टि धन भाव पर है तो आपको शनि की शुभता और अधिक मिल रही है। लेकिन जब शनि माह के अंत में मार्गी हो जाएंगे तो शनि की शुभता भी कम हो जाएगी। इसके साथ एक डेवलपमेंट ये है, सितंबर माह में आपका जो राहु और केतु थे वो राशि बदलेंगे और केतु जो है एकादश में आ जाएंगे और राहु पंचम में चले जाएंगे। केतु का एकादश में आना शुभ है, केतु आपको धन लाभ कराएंगे, आपकी कई इच्छाओं की पूर्ति करेंगे। लेकिन इसके साथ ही देखिए आपका पंचम और एकादश भाव राहु केतु के अक्ष में आ गया। तो पहली बात तो यह है कि इसमें आपको आपको आपकी संतान को लेकर कोई चिंता हो सकती है और दूसरी बात प्रेम संबंधों में किसी प्रकार की रुकावट आ सकती है। और साथ ही ऐसे लोग जो मीडिया से हैं, एक्टिंग से हैं, शो बिजनेस से हैं या पढ़ाई वगैरह के क्षेत्र में, एजुकेशन वगैरह के क्षेत्र में है, तो उनके काम में थोड़ी सी बिघन आने की संभावना है, क्योंकि उनके काम के लिए मुख्य जो भाव देखते हैं वो पंचम ही देखते हैं। तो ये तो है सितंबर माह में डेवलपमेंट। अब हम देखते हैं कि मकर राशि के जातकों के लिए सितंबर माह में क्या है। इसलिए मैंने लिखा है कि इस माह धीरे धीरे आपके लिए काम की परिस्थितियां बेहतर होंगी। तेईस सितंबर को केतु यहाँ पे आ जाएंगे, मंगल आपके लाभ भाव को देख रहे हैं। और दूसरी बात यह है कि दशमेश आपके, दशमेश शुक्र सप्तम भाव में विराजमान है, उन पर एक तो आपके धनेश शनि की दृष्टि है और एक लाभेश मंगल की दृष्टि है। तो दशमेश का सप्तम में होना व दशमेश शुक्र पर शनि व लाभेश मंगल की दृष्टि आपके लिए शुभ संकेत है।
पंद्रह सितंबर तक आपके को भा, आपको भाग्य का साथ नहीं है, क्योंकि भाग्येश बुध अष्टम में रहेंगे अष्टमेश के साथ। लेकिन उसके बाद पंद्रह सितंबर के बाद भाग्येश बुध स्वराशि के हो जाएंगे, आपको मिलेगा भाग्य का साथ और आपके कार्यस्थल पर जो काम है उसमें तनाव की मात्रा कम होगी। लेकिन इसके साथ ही मैं कहूंगी कि मकर राशि के वो जातक जॉब बदलने का विचार कर रहे हैं, जॉब बदलने के लिए समय बिल्कुल सही नहीं है। आपके मन में बार बार विचार जरूर आएगा, लेकिन इस समय आप इस बात को रोकिए, जॉब बदलने के लिए समय सही नहीं है। फ्यूचर में आपके लिए समय आएगा, पर तब भी मैं आपसे कहूंगी जब भी आपके लिए समय आएगा तब भी, क्योंकि गुरु और शनि आपके इस समय पॉजिटिव नहीं है, उनको पॉजिटिव होने में समय लगेगा। तो आपको अगर जॉब बदलनी है तो आप कोई ज़्यादा बड़ी डिमांड मत करिएगा। आप अगर चाहें कि कुछ ज़्यादा बड़ी डिमांड करेंगे और आपकी इच्छित सैलरी आपको मिल जाए, वो इस समय पॉसिबल नहीं है, क्योंकि ग्रह गोचर इतना पॉजिटिव नहीं है। आगे चल के मैं आपको बताऊंगी आपको जॉब कब बदलनी है। फिलहाल तो आप जॉब बदलने का विचार मन से निकाल दें। और व्यापारी वर्ग को मैं कहूंगी इस माह किसी बड़े भरे जोखिम का निवेश करना ना ही उचित है, निवेश ना करें और कोई नए काम की शुरुआत करने के लिए भी समय उपयुक्त नहीं है। हाँ, माह के अंत में बुध दशम में आ जाएगा तो आपको काम के लिए थोड़ी पॉजिटिविटी रहेगी, तो हम अक्टूबर माह में देख सकते हैं, क्योंकि अक्टूबर माह आते आते सूर्य भी दशम में आ जाएगा तो काम के लिए कुछ परिस्थितियां हमारे लिए बेहतर होंगी। साथ ही मकर राशि के जातक काफ़ी सेंसिटिव होते हैं, पर इस बात का ध्यान रखें किसी पर भी जल्दी विश्वास ना करें, कोई निकट का व्यक्ति आपको धोखा देने की कोशिश कर सकता है। अच्छा, माह के अंत में शनि वक्री होंगे, इसलिए माह के बीच में शनि मार्गी होंगे और माह के बीच में शनि वक्री रहेंगे, इसलिए स्वास्थ्य का ध्यान रखें, क्योंकि लग्नेश जब वक्री होता है तो को, कोई पुरानी बीमारी लौट के आती है। तेईस सितंबर से पंचम और एकादश भाव राहु केतु के में आएगा, क्योंकि धन भाव के लिए शुभ है केतु का आना, लेकिन प्रेम संबंधों के लिए आपके प्रेम संबंध में कोई गलतफहमी ला सकता है, क्योंकि राहु जो है भ्रम में रखने वाला ग्रह है कि आप कुछ अपने साथी से कोई आशा लगा के बैठे हैं लेकिन आपकी वो आशा पूरी ना हो। संतान को लेकर भी आपको कोई चिंता हो सकती है। और अगर आप मकर राशि के जातक हैं और आपको बहुत अधिक कष्ट की स्थिति बनती है, आपको लगता है कि मेरे काम तो बिल्कुल रुकने लगे, तो आप क्या करिए, रोज रात को सोने से पहले एक समय निर्धारित कर लीजिए, हाथ पांव धोकर एक जगह बैठकर, और सामने हनुमान जी की मूर्ति हो तो बहुत अच्छा, एक जगह बैठकर सात बार हनुमान चालीसा का पाठ करें। ये रोज का नियम बना लें, आप देखेंगे ग्यारह दिन के बाद ही आपको अंतर पड़ना शुरू हो जाएगा। इसके साथ ही पंचमेश शुक्र सप्तम भाव में बैठा है और शुक्र जो है दाम्पत्य जीवन का कारक ग्रह है, ये दाम्पत्य जीवन के लिए शुभ शुभ संकेत है। लाभेश मंगल की दृष्टि लाभ भाव पर है, जो धन के लिए शुभ है। साथ ही लेकिन इसके माह में, इस माह में आपके गुरु और केतु द्वादश में रहेंगे तो खर्चों की अधिकता आपकी बनी रहेगी। लेकिन जो लोग प्रॉपर्टी में डील करते हैं, क्योंकि प्रॉपर्टी का कारक मंगल जो है स्वराशि का है और उसकी लाभ भाव पर दृष्टि है, तो जो लोग प्रॉपर्टी में डील करते हैं उनका इस माह प्रॉपर्टी से लाभ होने का योग बन रहा है। और साथ ही जो प्रॉपर्टी में इन्वेस्ट भी करना चाहते हैं, जो लोग प्रॉपर्टी में मकान वगैरह में पैसा लगाना चाहते थे वो लगा सकते हैं, क्योंकि गुरु की दृष्टि जो है आपके चौथे भाव पर पड़ रही है तो मकान बनाने का ये समय आता है। अब हम देखते हैं कि मकर राशि के जातक अगर सितंबर के माह में कुछ कार्य करने का विचार करते हैं तो उनके लिए शुभ तिथियां कौन सी निकल के आती हैं। जब चंद्रमा मकर का, मीन का, मिथुन का, कर्क का और तुला का या वृश्चिक का होगा तो चंद्रमा शुभ होगा। आप कोई भी कार्य करने का विचार करें, कुछ खरीद करनी है, कोई इन्वेस्टमेंट करनी है, कोई सौदा करना है, किसी से मुलाकात करनी है, तो इन तिथियों का ध्यान रखिए। चंद्रमा शुभ है तो आपको लाभ पहुंचेगा। ये शुभ तिथियां नोट कीजिए सितंबर माह की चार व पाँच सितंबर, ग्यारह व बारह सितंबर, तेरह व चौदह सितंबर, पंद्रह व बीस सितंबर, इक्कीस व बाईस सितंबर, तेईस व छब्बीस सितंबर व सत्ताईस सितंबर वो शुभ तिथियाँ हैं जब आपका चंद्रमा पॉजिटिव होगा। सितंबर के माह में आपका चंद्रमा जब चौथा, आठवां या बारहवां रहेगा तो वो चंद्रमा आपके लिए अशुभ होगा। यानी चंद्रमा जब मेष का, सिंह का या धनु का होगा तो मकर राशि के जातकों के लिए अशुभ होता है। तो उन तिथियों को नोट कीजिए जब चंद्रमा आपका अशुभ होगा, वो अशुभ तिथियां हैं छः व सात सितंबर, आठ व सोलह सितंबर, सत्रह व चौबीस सितंबर व पच्चीस सितंबर। तो दर्शकों, आपको ध्यान रखना है कौन सी शुभ तिथियां हैं, कौन सी अशुभ तिथियां हैं, क्योंकि ज्योतिष में मानते हैं कि चंद्रमा मन का कारक होता है। अगर हमारा जिस दिन चंद्रमा शुभ हो उस दिन हम काम करते हैं तो कुछ हमारा काम, कुछ हमारा भाग्य और कुछ चंद्रमा का साथ, तो उस स्थिति में हमें वो काम की पॉजिटिविटी ज़्यादा मिलती है। लेकिन मैं आपको स्पष्ट बता दूं कि मकर राशि के जातक इस बात को ध्यान में रखें कि उनकी कुंडली में शनि व गुरु जैसे दो ग्रह अच्छे पॉजिटिव नहीं है। हाँ, तेईस सितंबर को केतु जरूर एकादश भाव में आ जाएंगे, लेकिन तब भी हमें ध्यान रखना है, अगर हमें फ्यूचर में आगे चल के कभी जॉब भी बदलनी है तो उस बात का ध्यान रखना है कि कभी हम मुझसे कई लोग कहते हैं हमारी मकर राशि है, हमने जॉब के लिए ट्राई किया, हमें पैसे मिले, हमने ज़्यादा मांग लिए पर हमें मिले नहीं। उसका रीज़न क्या होता है कि आपके संग दो बड़े ग्रहों का आशीर्वाद नहीं है। इसलिए हाँ, जब बीस नवंबर को गुरु मकर में आ जाएगा तो आपके लिए स्थिति पॉजिटिव बनेगी और सबसे अधिक पॉजिटिव स्थिति तब बनेगी जब छह अप्रैल दो हज़ार इक्कीस को गुरु जो है दूसरे भाव में आके आपके दशम भाव को दृष्टि देगा। इसलिए थोड़ा सा आपके लिए संघर्ष का समय है, अपना बना के रखिए, हनुमान जी की पूजा करिए, क्योंकि आपके मनोकामना पूर्ति के भाव के कारक बजरंग बली हैं। हर मंगलवार को हनुमान जी का प्रसाद चढ़ाइए, छोटे छोटे बच्चों में बांटिए, हनुमान जी आपकी सारी सारी दुविधाओं को, सारे कष्टों का निवारण करेंगे। इसके साथ ही दर्शकों, प्लीज़ कमेंट बॉक्स में बताइएगा आपको मेरा वीडियो कैसा लगा। मुझे आपके कमेंट्स का इंतजार रहता है, जिससे मुझे पता लगता है कि मैंने कोई गलती की हो तो उसका सुधार कर लूँ। इसके साथ ही दर्शकों, अपना वीडियो समाप्त करने से पहले मेरी आप सबसे प्रार्थना है कि अगर आपने मेरा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो कृपया मेरा चैनल सब्सक्राइब कर दें, साथ ही बेल आइकन को भी दबा दें, जिससे जब भी मैं अपने वीडियो अपलोड करूं उसके नोटिफिकेशन आपको मिल जाए और आप मेरा वीडियो देख सकें। इसके साथ ही नमस्कार दर्शकों, जय माता दी।